हाँ तो यार तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ड्रैगन बॉल सुपर के बारे में। बेसिकली आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे top ten strongest character of Dragon Ball Super. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जैसा कि आप सब लोग जानते हो ड्रैगन बॉल सुपर का काफी बड़ा फैन बेस है इंडिया के अंदर। काफी सारे फैंस पहले से ही थे ड्रैगन बॉल के, काफी सारे fans Dragon Ball Super Hindi dub आने के बाद बन गए एंड काफी सारे फैंस इन फ्यूचर भी बनने वाले हैं। सो मैंने सोचा आप सभी के लिए ऐसे टॉपिक मैं लेके आऊँ जो काफी इंटरेस्टिंग है एंड जो आपको काफी एजुकेट करेंगे। आप लोग काफी कुछ जान पाओगे ड्रैगन बॉल सुपर के बारे में। लाइक जो नए फैंस है उनको काफी कुछ जानने को मिलेगा। इसीलिए आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है top ten strongest character of Dragon Ball Super. And guys जिसको ये लगता है कि जेनो सामा नंबर वन पे आने वाले हैं, आप सभी लोग गलत हो, जेनो सामा नंबर वन पे नहीं है, कोई और है। फिलहाल गाइस अभी लिस्ट स्टार्ट करते हैं और नंबर टेन पे आते हैं Goku and Vegeta. Ultra Ego Vegeta and Ultra Instinct Goku दोनों आते हैं नंबर टेन पे। अभी देखो स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर के बारे में बात हो रही है, गोकू और वेजिटा के बीच का हम लोग डिफरेंस नहीं निकाल रहे कि दोनों में कितना पावर डिफरेंस है, इसलिए मेरे लिए गोकू और वेजिटा सेम लेवल पे आते हैं और लिस्ट में आते हैं नंबर टेन पे। नंबर नाइन पे आते हैं Gogeta and Vegito. Gogeta super Saiyan blue, Vegito super Saiyan blue. Even ये दोनों कायोकेन भी यूज कर सकते हैं, सुपर सीएन ब्लू एवोल्यूशन भी यूज कर सकते हैं। जब Goku and Vegeta Potara fusion करते हैं तो आता है वेजिटो, जब Goku and Vegeta metamorph fusion करते हैं तो आता है गोजीटा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, जब गोकू और वेजिटा फ्यूजन करते हैं तो उनकी पावर ऐड नहीं होती, मल्टीप्लाई हो जाती है। तो आप लोग सोच ही सकते हैं सुपर सीएन ब्लू का मल्टीप्लीकेशन हो रहा है सुपर सीएन ब्लू के साथ, एंड इवन वो दोनों कायोकेन या फिर एवोल्यूशन फॉर्म भी यूज कर सकते हैं, तो उन दोनों की पावर इमेंस लेवल पे होगी। नंबर एट पे आते हैं सारे गॉड्स। ऑब्वियसली सारे गॉड्स को इसलिए रख रहा हूँ बिकॉज अगर हम लोग इंडिविजुअल रैंकिंग करने लगे तो सारी लिस्ट गॉड और एंजल से ही भर जाएगी और किसी को मौका नहीं मिलेगा। नंबर सेवन पे आते हैं जीनो गार्ड्स। अभी ये ऐसे कैरेक्टर है जिनको काफी सारे लोग ने इग्नोर किया है। जब भी कोई टॉप टेन की लिस्ट बनाता है जेनो गार्ड्स को वो भूल जाता है। बट गाइस आप लोग सोच के देखिए, द किंग ऑफ एवरीथिंग के गार्ड्स, उनकी पावर कहाँ होगी? ऑब्वियस ही बात है जो बारह यूनिवर्सेस किंग ऑफ एवरीथिंग के अंदर आते हैं उनके जो गार्ड्स है उनकी पावर उन बारह गॉड से तो ऊपर ही होगी। नंबर सिक्स पे आते हैं सभी एंजल्स। अभी ऑब्वियसली सभी एंजल्स को मैं एक ही स्पॉट पे रखूंगा। एंड अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि एंजल्स को मैंने जेनो गार्ड से ऊपर क्यों रखा है तो इसका भी एक रीजन है। वेल एक्चुअली में एंजल्स की पावर जेनो गार्ड से ऊपर होती है। एंड अगर आप लोग ये बात सोच रहे हो फिर एंजल्स को क्यों जेनो के गार्ड्स नहीं बना दिया जाता, उसका काफी सिंपल रीजन है, angel are never meant to fight. Angels कभी फाइट करने के लिए बनाए ही नहीं गए हैं, एंजल्स बस ट्रेन करने के लिए बनाए गए हैं। उनके पास पावर इमेंस होती है लेकिन उनके रूल्स है कि वो अपनी पावर को यूज नहीं कर सकते, वो बस दूसरों को सिखा सकते हैं। नंबर फाइव पे आते हैं ग्रैंड प्रीस्ट। अभी ऑब्वियस ही बात है अट्ठारह यूनिवर्सेस के एंजल एक तरफ और ग्रैंड प्रीस्ट एक तरफ। Grand Priest is like kind of a father of all angels. Number four पे आता है सुपर शेनरॉन, एक ऐसा कैरेक्टर जो कोई भी विश फुलफिल्ड कर सकता है। मतलब यार इस कैरेक्टर ने एक ही सेकंड में सारे यूनिवर्सेस को विश बैक कर दिया जो डिस्ट्रॉय हुए थे।
नंबर थ्री पे आता है Zalama, the creator of Super Dragon Ball and the creator of Shenron. अभी जालामा के बारे में old Dragon Ball Super fans को तो पता होगा, लेकिन जो न्यू ड्रैगन बॉल फैंस बने हैं उनको नहीं पता होगा। एक्चुअल में जालामा ही वो बंदा है जिसने सुपर ड्रैगन बॉल्स को बनाया है, सुपर शेनरॉन को बनाया है। जालामा का अभी तक बस नाम ड्रैगन बॉल सुपर में आया है, उसकी अपीयरेंस आना अभी भी बाकी है। एंड वो सुपर शेनरॉन से क्यों ऊपर है? Because there is a difference between creator and creation. एक क्रिएटर होता है जो किसी चीज को बनाता है, यहाँ पर क्रिएटर है जालामा और उसकी है क्रिएशन सुपर ड्रैगन बॉल्स, तो ऑब्वियस सी बात है क्रिएटर ऊपर रहेगा, क्रिएशन नीचे रहेगी। नंबर टू पे आते हैं जेनोसामा, जिनकी पावर की कोई लिमिट ही नहीं है। पलक झपकते वो पूरा का पूरा यूनिवर्स खत्म करके रख सकते हैं। मजाक मजाक में उन्होंने छह यूनिवर्स को इरेज कर दिया था। एंड अगर आप लोग के माइंड में ये बात आ रही है मैंने इनको जालामा या फिर सुपर शेनरॉन से ऊपर क्यों रखा है, तो गाइस इसका सिंपल रीजन है, इनके पास एक टैग है the king of everything. Zeno-sama king of everything के नाम से जाने जाते हैं एंड जालामा और सुपर शेनरॉन उस यूनिवर्स में एग्जिस्ट करते हैं जो इनके अंडर आता है, तो ऑब्वियसली ये उन दोनों से ऊपर रहेंगे। एंड नंबर वन पे आता है टोरीबॉट, एक ऐसा कैरेक्टर जिसको आपने या तो ड्रैगन बॉल में देखा होगा या फिर ड्रैगन बॉल जी में देखा होगा। अब जो न्यू बंदे देख रहे हैं एंड जिसको नहीं पता टोरीबॉट कौन है, तो टोरीबॉट है Akira Toriyama sir. Akira Toriyama sir is the writer of Dragon Ball series. Dragon Ball series को बनाया है अकीरा टोरियामा सर ने, तो ऑब्वियस ही बात है सबसे ज्यादा पावर इनके ही कैरेक्टर के पास रहेगी। इनका खुद का कैरेक्टर है जिसका नाम है टोरीबॉट, तो उसकी पावर सबसे ज्यादा है। ये कैरेक्टर कुछ भी कर सकता है, जेनोसामा को बिल्ली बना दे, लॉर्ड बीरस को चूहा बना दे, गोकू को एंजल बना दे, वेजिटा को गॉड बना दे, क्रिलिन को सुपर ह्यूमन बना दे, टीएन को पता नहीं क्या बना दे, मास्टर रोशी को the king of everything of everything बना दे। एंड गाइस यहाँ पर आके हमारी top ten strongest character of Dragon Ball series की लिस्ट खत्म होती है। ये मेरा ओपिनियन है, मेरे ओपिनियन के अकॉर्डिंग ये लिस्ट है। आप सभी लोग का ओपिनियन डिफरेंट हो सकता है, आप सभी लोग आपका ओपिनियन मेरे को जरूर बताना। एंड गाइस लास्टली मैं एक ऐसे कैरेक्टर के बारे में बात करना चाहता हूँ जिसको इस लिस्ट में अगर मैं डालता तो उसकी बेइज्जती हो जाती। मतलब यार उसकी पावर कुछ अलग ही लेवल पे है, उसकी पावर का किसी से कंपैरिजन है ही नहीं। एंड वो कैरेक्टर है द वन एंड ओनली मेरे भाई ड्रैगन एनिमे फैंस का फेवरेट कैरेक्टर मोनाका। मतलब यार हर कोई बंदा इसका फेवरेट है, इस बंदे ने सबके दिल पे राज करके रखा है। लॉर्ड मोनाका की पावर इतनी ज्यादा है कि he can solo the entire Dragon Ball verse. इतनी ज्यादा पावर है कि he is the end in itself. कोई भी कैरेक्टर लिया हो किसी भी सीरीज का, ये नहीं हारने वाला, ये सबको हरा के रख देगा। फिलहाल गाइस आप सभी लोग आपकी लिस्ट कमेंट जरूर करना एंड प्लीज यार एक लाइन लॉर्ड मोनाका के बारे में जरूर लिख के जाना, बिकॉज वो डिजर्व करते हैं यार, सबसे ऊपर हैं वो। आगे और भी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक आने वाले हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही था। गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। मिलता है वीडियो में, till then be good guys.